चलिए सीधे आपको दिल्ली लेकर चलते हैं, तस्वीरें भी दिखाते हैं। भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय अधिवेशन मिशन 2024 को लेकर मंथन है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच गए हैं, साथ में मौजूद हैं राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा। जेपी नड्डा के भाषण से शुरुआत होगी इस अधिवेशन की। और देखिए ये बेहद खास है, ये जो आप देख रहे हैं प्रधानमंत्री के हाथ में कार्ड, और ये सभी के गले में आपको मिलेगा। स्कैन किया, उसके बाद भीतर गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। ये I card इस तरीके से अधिवेशन में सभी का बनता है और सभी के गले में नजर आता है। उसे स्कैन किया और भीतर ये देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शालीनता के साथ सभी नियमों का पालन इसी तरीके से वो करते हैं। और ये सभी के लिए मैसेज होता है कि जो नियम है उनको तो पालना उसकी करनी ही पड़ेगी आपको। लेकिन फिलहाल ये बेहद महत्वपूर्ण अधिवेशन भारतीय जनता पार्टी का, केंद्रीय गृह मंत्री amit shah सहित दिग्गज इस अधिवेशन में शामिल हो रहे हैं। 11,500 पदाधिकारी इस अधिवेशन में जुटे हैं। और अब क्योंकि चर्चा की शुरुआत होगी, सेशन की शुरुआत हो जाएगी और उसके बाद जब सेशन खत्म होंगे, राष्ट्रीय अधिवेशन खत्म होगा, तब एक एक कर सभी की प्रतिक्रिया भी आएगी कि क्या रहा इस राष्ट्रीय अधिवेशन में। कुल मिलाकर 2024 मिशन और मिशन पर अब सभी निकलने वाले हैं, या फिर यूं कहें कि निकल चुके हैं। अब रणनीति को अंतिम रूप इसी राष्ट्रीय अधिवेशन में दिया जाएगा और सभी के जुबान से आप उस एक नारे को सुनेंगे जो इसी राष्ट्रीय अधिवेशन में तय होगा कि क्या, किस तरीके से विपक्ष के सवालों का जवाब देना है, विपक्ष के आरोपों को निराधार करना है और साथ ही साथ जनता के बीच जाना है। 400 पार के लक्ष्य पर रणनीति किस तरीके से बनाई जाएगी पूरे देश भर की, इसी पर नजर, क्योंकि एक तरफ बिखरा बिखरा महागठबंधन तो दूसरी तरफ एनडीए अपने सहयोगियों के साथ एक बार फिर से मैदान में, और भारतीय जनता पार्टी इस बार के टारगेट को अचीव करने के लिए नई रणनीति पर कार्य कर रही है। और आप देखेंगे कि उन उन वर्गों को सबसे ज्यादा टारगेट किया जा रहा है जो अभी तक अछूते रह गए थे, और बाकायदा स्ट्रैटेजी इस नजरिए से बनाई गई है। फिर चाहे वो छोटी छोटी कास्ट को लेकर ही क्यों ना हो, वो जातियां अभी तक जिनकी अनदेखी की गई, जिन तक योजनाओं का लाभ नहीं पहुंचा, या फिर यूं कहें कि विकास वहां तक नहीं पहुंचा। लेकिन ऐसे में उन सभी को एकजुट कर और साथ ही साथ फोकस कर रणनीति बनाई जा रही है और उसके बाद उसे धरातल पर उतारेंगे। अब समय बहुत कम रह गया है क्योंकि आचार संहिता लगने में ज्यादा समय नहीं है और इसीलिए उससे पहले अब यह भी तय करना है कि कहां पर किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत दिग्गजों के दौरे करवाने हैं। हालांकि आप देख रहे होंगे सौगातों का सिलसिला शुरू हो चुका है, प्रधानमंत्री के दौरे भी शुरू हो चुके हैं, फिर चाहे वो मध्य प्रदेश हो, क्योंकि दक्षिण में आपने देखा था इससे पहले pm modi यम नियम का जब वो पालन कर रहे थे तो दक्षिण में ही उन नियमों को उन्होंने पूरा किया था और वहां से एक बड़ा संदेश भी दिया था। लेकिन अब जो 11,000 से ज्यादा पदाधिकारी पार्टी के इस राष्ट्रीय अधिवेशन में पहुंचे हैं, सभी को एक नया टास्क और उस नए टास्क के साथ नए मिशन पर सभी पदाधिकारी और सभी कार्यकर्ता जेपी नड्डा के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आप देख रहे हैं। हालांकि इससे पहले आपने वो भी देखा था कि जब मोदी सरकार की योजनाओं की एक लघु फिल्म तैयार की गई थी, उसको जेपी नड्डा ने देखा था और कई ऐसी शॉर्ट फिल्में होंगी जो इस अधिवेशन में जिन्हें देखा जाएगा, उसके बाद उन्हें रिलीज किया जाएगा और फिर लोगों को दिखाया जाएगा और बताया जाएगा कि ये हमारी उपलब्धियां हैं, हमने ये कार्य किए हैं और इन कार्यों के आधार पर हम कह रहे हैं कि एक बार फिर से हमें चुनिए। हालांकि तीसरी बार मोदी सरकार का लक्ष्य लेकर चला जा रहा है। विपक्ष पर वार, अपनी सरकार की योजनाएं और साथ ही साथ नया मिशन, क्योंकि 2047 तक विकसित भारत का संकल्प ले लिया गया है और इसलिए जितने भी दिग्गज अंदर पहुंच रहे थे उन्होंने यही कहा था कि संकल्प तो हमारा तय है, लेकिन उसे पूरा करना है कैसे, इसको लेकर ही इस राष्ट्रीय अधिवेशन में हम चर्चा करने वाले हैं। लोकसभा चुनाव की तैयारियों पर महामंथन भारतीय जनता पार्टी का मिशन 24 के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण है। देश भर के पार्टी के 11,500 पदाधिकारी इसमें शामिल हैं और अब से थोड़ी देर में सेशन की शुरुआत भी हो जाएगी। 400 पार के लक्ष्य पर रणनीति बनाई जाएगी कि ये जो 400 पार का टारगेट है ये कैसे अचीव होगा। इतना भी आसान नहीं है जितना सुनने में आसान लग रहा है, लेकिन क्योंकि पार्टी यही कहती है कि हमें हर एक चुनौती के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, हर पल तैयार रहते हैं और हमारे कार्यकर्ता हरदम तैयार रहते हैं और हम तो वो पार्टी हैं जो हर समय चुनावी मोड में रहते हैं। लेकिन चुनावी मोड में रहने वाली भारतीय जनता पार्टी इस बार क्या रणनीति बनाने वाली है जिससे तीसरी बार मोदी सरकार के साथ साथ वो बड़ा टारगेट हासिल कर पाए। ये तस्वीरें भारत मंडपम से आपके सामने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच चुके हैं इस अधिवेशन में और अब से थोड़ी देर में इसकी शुरुआत। सेशन अलग अलग होंगे और अलग अलग सेशन में क्या रहेगा वो भी जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे, क्योंकि हर कोई जानना चाहता है कि ऐसा कौन सा जादुई मंत्र भारतीय जनता पार्टी के पास है। बेशक योजनाओं को क्रिटिसाइज लोग करें, लेकिन उस आलोचना का असर चुनाव पर नहीं पड़ता है। खासतौर पर आप देखेंगे कि विपक्ष तमाम मुद्दे उठाता है, लेकिन उन मुद्दों का कोई असर लोगों पर नहीं पड़ता। तो ऐसी क्या रणनीति पार्टी बनाती है या फिर नई रणनीति बनाने वाली है जिसके साथ चुनाव में उतरा जाएगा। ये दो तस्वीरें आपके सामने, गृह मंत्री amit shah, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पीएम के साथ राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, प्रहलाद जोशी समेत तमाम दिग्गज इस अधिवेशन में शामिल होने के लिए पहुंच चुके हैं, क्योंकि पार्टी कहती है हम अनुशासन की पार्टी हैं। एक एक मिनट, एक एक सेकंड बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसे हमें गंवाना नहीं है, और इसलिए हर वक्त, हर सेकंड का, हर मिनट का हमें सदुपयोग करना है। लेकिन इस अधिवेशन में अब क्या रहेगा, कौन कौन से एजेंडे किस तरीके से किन किन सेशन में डिवाइड किए गए हैं, जब सेशन की शुरुआत होगी तो संबोधन भी सुनने को मिलेगा और उससे साफ हो जाएगा, क्योंकि विजन जनता के सामने प्रधानमंत्री ने रख दिया है। हाल ही में अंतरिम बजट जब आया, लोक लुभावन घोषणाएं तो नहीं की गई, लेकिन ये जरूर दिखाया गया कि आगे आने वाले समय में हमारा देश कैसे विकासशील देश से विकसित भारत बनने जा रहा है। दिल्ली न्यूज एडिटर आदिति नागर हमारे साथ जुड़ रही हैं। आदिति, वाकई में मिशन 2024 हर एक पार्टी के लिए बेहद खास है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की बात करें, इस बार टारगेट बहुत बड़ा लेकर चला जा रहा है, 400 पार एनडीए और 370 भारतीय जनता पार्टी। तो इस बार कौन सी नई रणनीति पर कार्य कर रही है पार्टी, इस अधिवेशन में बताइएगा किस तरीके से क्या खास रहने वाला है, कैसे सेशन होंगे और कितनी मजबूत रणनीति बनाई जाएगी।
देखिए, रणनीति को अब गिनते जाते हैं।
जी
महिला, युवा, किसान, गरीब, ram mandir निर्माण पर धन्यवाद प्रस्ताव, G20 पर धन्यवाद प्रस्ताव, महिला आरक्षण पर धन्यवाद प्रस्ताव, किसानों के लिए अब तक क्या क्या किया और किसानों के लिए आगे क्या क्या करने का प्लान है, युवाओं के लिए स्टार्टअप से लेकर आगे क्या क्या करने का प्लान है, युवाओं ने कितना स्टार्टअप उससे रोजगार बढ़ा है, ये तमाम मुद्दों पर बातचीत होगी।
जी
ये तमाम मुद्दों पर देश भर से आए कार्यकर्ताओं को बताया जाएगा कि मोदी सरकार क्या क्या कर रही है, और वो आप ही हैं जो सरकार को सरकार के अंदर लेकर आते हैं, वो आप ही हैं जो मोदी को पीएम बनाते हैं। इसलिए ये पूरा कार्यक्रम इस संकल्प का कार्यक्रम है कि जीत हमें लेकर आना। इसे संकल्प का कार्यक्रम है। 2024 के चुनाव से पहले पूरा परिवार मिल रहा है और साथ में बातचीत करके ये संकल्प लेगा कि हमारे पुराने कामों के मद्देनजर उसके नींव पर हम 2024 में बड़ी संख्या में आंकड़े जीतेंगे और ये कार्यकर्ता ही है जो जिता के लाएंगे उनके। और अगर इसको एक लाइन में समझा जाए तो ये पूरा कार्यक्रम जो है, ये पूरा जो अधिवेशन है, ये कार्यकर्ताओं के मनोबल और उनके अंदर ऊर्जा भरने का कार्यक्रम है। बहुत जरूरी हो जाता है अक्सर जब कई बार पूरे रोजमर्रा में एक congress के नेता जुड़ रहे हैं, दूसरी पार्टियों के नेता शामिल हो रहे हैं, बिहार महाराष्ट्र में जिस तरह से स्थितियां हैं, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में लोग congress के भाजपा में शामिल हो रहे हैं, कई बार कार्यकर्ता मायूस हो जाता है कि मैं लंबे समय से काम कर रहा हूँ और मैं कहाँ हूँ। उसी संशय को भी मिटाने का काम आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे कि कार्यकर्ता कार्यकर्ता है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में जीत पर भी धन्यवाद प्रस्ताव होगा तो उसमें ये भी कहा जाएगा कि कैसे ग्रास रूट लेवल पर जो वर्कर थे उनको हमने बड़ी पद पर बिठाया, ये आप है जिसकी वजह से हम सत्ता में आते हैं। तो ये पूरा अगर अधिवेशन है शुरू हो चुका है, प्रधानमंत्री जेपी नड्डा, amit shah से लेकर तमाम सीनियर दिग्गज नेता और देश भर के कार्यकर्ता पहुंच चुके हैं। और ये पूरा कार्यक्रम जब पूरा परिवार एक साथ मिलता है किसी एक चुनौती को साथ में देखने के लिए, और चुनौती जीत और हार की है ही नहीं, चुनौती बड़े आंकड़ों की है जिसका आपने ओपनिंग में जिक्र करा। और मुद्दा यही है कि धन्यवाद प्रस्ताव, राजनीतिक प्रस्ताव, सामाजिक प्रस्ताव। राजनीतिक प्रस्ताव 10 साल के काम कैसे रहे और आगे का विजन क्या है, और सामाजिक प्रस्ताव में किसान, महिला और इन तमाम मुद्दों पर बात होगी। किसान पे, महिला पे, मंदिर निर्माण पर, इन तमाम पे धन्यवाद प्रस्ताव होगा। सामाजिक प्रस्ताव में G20 पर धन्यवाद प्रस्ताव होगा, महिला आरक्षण पर होगा, और फिर आर्थिक प्रस्ताव। आर्थिक प्रस्ताव में पांचवी अर्थव्यवस्था पर खड़ा कर दिया है और आने वाले समय में तीसरी अर्थव्यवस्था पर खड़ा किया जाएगा, उस पर प्रस्ताव दिया जाएगा और ये कार्यकर्ताओं को एक एक बात बताई जाएगी जिससे कि वो जब जमीन पर उतरे तो क्या मुद्दों पर बात करनी है, घर घर जाकर क्या बात करनी है, ram mandir निर्माण को, क्योंकि वो भावना है देश की, महिलाओं को सशक्त बनाना भावना है देश की, इन तमाम मुद्दों पर, युवाओं को आगे ले जाने का प्लान, देश की भावना युवाओं से जुड़ी हुई बात है, इन तमाम मुद्दों को कैसे घर घर तक लेकर जाना है, इन्हीं पर बात होगी। उनको ऊर्जावान, उनके अंदर ऊर्जा भरकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस पूरे कार्यक्रम का समापन कल शाम को करेंगे।
बिल्कुल अदिति, और क्योंकि एक तरफ तो विपक्ष जातीय जनगणना की बात कहता रह गया, वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चार जातियों का जिक्र कर दिया, जिसमें गरीब की बात करें, किसान की बात करें, महिला की बात करें, युवाओं की बात करें, दूसरी तरफ जिस तरीके से राज्यसभा में हमने देखा जमीनी स्तर के कार्यकर्ताओं को तवज्जो दी गई है, विजन भी साफ तौर पर देश के सामने रख दिया है, तो अब बचा क्या? सब कुछ तो गिना दिया, सब कुछ तो रख दिया कार्यकर्ताओं के सामने, तो क्या अब रूपरेखा पूरी तरीके से तैयार है, लेकिन धरातल पर कैसे उतारना है उसको लेकर मंत्र तो pm modi देने वाले हैं। आपको लग रहा है कि दो चुनाव हमने देख लिए, लेकिन अब तीसरी बार मोदी सरकार आएगी, इसको लेकर आश्वस्त है पार्टी, लेकिन यहां पर देखना यह भी जरूरी है कि रणनीति कितनी पुख्ता और क्या नवाचार इस बार देखने को मिलेगा। अदिति, बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।